अक्रिपष्ट हमारी चेस्ट के फरस्ट्स एक्साइज है फ्लाग बेंग्स ये एक्साइज आपके पैक्ट रोल इस मेजर को टार्गेट करती है और इसके आज के सेट कुछ इस प्रकार रहेंगे पहले सेट में आप 12 रैप्स के लिए क्टीप करेंगे और और 12 reps आपको hardly निकालने हैं ना कि easily पूरी struggle होनी चीए आपके first set में ही और again आपको set by set weight बढ़ाते जाना है और अपनी progress को increase करते जाना है और repetition आपके 8 to 8 से 12 के बीच में रहेंगे जिससे hypertrophic rate होगी हमारी chest की second exercise है decline double presses again ये exercise आपके chest के all packs को activate करती है और इने target करती है ये आपकी all over chest की growth के लिए भी बहुत best exercise मानी जाती है इसके set and repetition कुछ इस प्रकार रहेंगे और आपको इसमें भी progressive overload add करना है आपको एक ऐसा weight select करना है जिसके आराम से आप firstly 12 reps निकाल सके next exercise है हमारी chest fly इस exercise में आपको अपनी chest को completely isolate करना है और feel करना है हर एक wrap को and again इसमें भी आप अपना progressive overload add कर सकते हैं पर इसमें आप थोड़ा lightweight ही use करें ताकि आप अपनी chest को completely isolate कर पाएं और अपनी हर movement को feel कर पाएं और हर wraps को इसके आज के repetition and sets कुछ इस परकार रहेंगे आपको अपनी chest को maximum stress देना है अपनी hands को पीछे ले जाकर and हमारी next exercise रहेगी bar dips यह exercise आपके lower chest के thickness को बढ़ाती है और आपकी all over chest को target करती है again इसमें आपका trices भी involve हो रहा है पर हमारा major lead जो हमारा target है वो हमारी chest है अगेन आपको इस exercise को भी slowly perform करना है और stretch feel करना है अपनी chest में अब चुरुबात करते हैं हमारा shoulder की first exercise से वो है military presses मैं यहाँ पर smith machine में लगा रहा हूं पर आप पर आप चाहे तो simple weight में लगा सकते हैं simple free weight से अगर आपकी जिम में यह smith machine नहीं है तो इसके sets and reputation कुछ इस परकार रहेंगे आज के और next हमारी exercise है lateral raises यह one of the best and favorite exercise है मेरी and both best exercise मानी जाती है आपके side darts को develop करने के लिए and again इसमें आप moderate weight choose करें और अपने mind and muscle connection बना कर रखें और हर reputation हर moment को feel feel करें हमारी shoulder की last exercise है dumbbell sags आप चाहे तो यहां बार्बल का भी use कर सकते हैं पर मैं dumbbells के साथ थोड़ा comfortable रहता हूं तो मैं dumbbell use कर रहा हूं आपको थोड़ा सा slightly bend देना है अपने posture में and then इस exercise को perform करना है इसके आज के sets कुछ इस परकार रहेंगे and reputation भी कुछ इस परकार रहेंगे तो इस exercise के साथ ही हमारा shoulder and chest का workout ही यहां खतम होता है तुमको का लगता था वीडियो खतम हो चुके है नहीं मेरे भाई थोड़ी जिबाकी है अगर आपको आप सब लेगों को किसी कोई confusion है इन वीडियो से related तो आप इसकी overview वीडियो मैंने बना रहें एंड से क्रीन पर आप आप एक बार उसे जरूर देखते है उससे आपको clear हो जाएगा कि हम इस transformation series में क्या कर रहे हैं किस किस प्रकार का workout लगा रहे हैं and मेरे भाई अब की बार 9 बहाना share करना मत बूलना ऐसे बंदे की साथ जरूर share करना जो हमेशे आपने workouts को लेकर confused रहता है उसके पास कोई particular workout plan प्लैन फॉलो कर लेता है और इसे कारण उस बंदे की घ्रोथ नहीं होपाती है तो उस बंदे की सजाथ इसे जरूर share करना and खुद भी इसे अपने workout regime में add करना और transform करना मेरे भाई मलव अगर सो बंदे वीडियो देखेंगे ना सो में से दस भी अपनाएंगे और दस फ्रांग्सवम होएंगे ना यार बहुत बड़ी बाद है मेरे लिए and thank you, thanks for watching, thank you for your love and support, I love you all guys, मिलते हैं आने वाली वीडियो में, तब तक के लिए, बड़ बाई